दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ kaju katli की रेसिपी को। इस कतली को आप घर पर झटपट से बना पाएंगे और इतनी ज़्यादा सॉफ्ट मुलायम बनेगी, देखें देखने से ही आपको पता चल रहा होगा। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। सबसे अच्छी बात यह है कि ये 5 काजू से इतनी ज़बरदस्त बनके तैयार होने वाली है। इसे बनाने के लिए आपको मावा नहीं चाहिए, मिल्क पाउडर नहीं चाहिए, झटपट से आपकी कतली बनके तैयार हो जाएगी। यहाँ पे kaju katli बनाने के लिए हमने मूंगफली का इस्तेमाल किया है। यहाँ पे हमने 1.5 कप मूंगफली को लिया और पैन में डाल दिया। आंच को मीडियम कर दिया है। मीडियम आंच में इस तरह से हम मूंगफली को चलाते रहेंगे जब तक कि ये भुंज के तैयार ना हो जाए। बस ध्यान इस बात का रखना है कि मूंगफली हमारी जलनी नहीं चाहिए और इसका कलर चेंज नहीं होना चाहिए। इस तरह से जब हम इसे धीमी आंच में लगातार चलाते हुए भूनेंगे तो ये अंदर से अच्छे से भुन जाएगी और इसका कलर भी चेंज नहीं होगा। 3 से 4 मिनट लगेंगे आपको इसे भूनने में। 3 से 4 मिनट बाद हम इसे चेक करके बताएंगे कि हमारी मूंगफली भुंज गई है कि नहीं। तो बस इस तरह से आप इसे चलाते रहिएगा और बीच में आप इसे एक मूंगफली का दाना लेके इसे ठंडा कर लीजिए और फिर इस तरह से हाथों से मसलिए। तो देखें इस तरह से अच्छे से साफ़ होने लगेगा तो समझ लीजिए हमारी मूंगफली भुंज के तैयार है, क्योंकि हमें इसका छिलका ही लाल वाला हटाना है। इस तरह से हमने इसे कपड़े के ऊपर डाल दिया है। अब टॉवेल के ऊपर डालने के बाद इस तरह से हाथों से हल्का सा गरम गरम में इसे मल देंगे। इससे क्या होगा कि हमारी जो मूंगफली है इसका छिलका आसानी से निकल आएगा। तो इस तरह से टॉवेल को अच्छे से लपेट कर छोड़ दीजिएगा 15 से 20 मिनट के लिए, और जब ठंडी हो जाए तब इसी टॉवेल को आप रगड़ रगड़ के इसे साफ़ कर लीजिए। तो एकदम लाल वाला पार्ट हमें हटा देना है। अगर आप चाहो तो भुनी हुई मूंगफली का भी इस्तेमाल कर सकते हो, पर वो बिना नमक वाली होनी चाहिए, बिल्कुल सिंपल। और मूंगफली देखें हमने इस तरह से साफ़ करने के बाद मिक्सी के जार में डाल दिया है। अब साथ में हमने यहाँ पे लिया है ये तरबूज के बीज। ये आसानी से मिल जाते हैं मार्केट में। इससे इसका टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त आता है। kaju katli में हमने यहाँ पे 5 काजू का इस्तेमाल किया है और जो बीज डाले हैं इसका टेक्सचर इसमें बहुत ही अच्छा आएगा। जो खिंचती हुई kaju katli होती है ना, ठीक उस तरह से ये बन जाएगी। इसे बढ़िया तरीके से आप पीस लीजिएगा और जब मूंगफली अच्छे से ठंडी हो जाए, 1 घंटे के लिए आप मूंगफली को ठंडा करने के लिए जब छोड़ दें तभी इसे पीसिएगा, तो एक भी ये तेल नहीं छोड़ेगी। बढ़िया तरीके से पाउडर के जैसे ये पीसकर तैयार होगी, क्योंकि मूंगफली जब अच्छे से ठंडी हो जाती है तो ये तेल नहीं छोड़ती है। इस तरह से पाउडर सा बन के तैयार होता है।
तो बस हम इसे निकाल लेंगे और छान लेंगे। यहाँ पे छानना थोड़ा ज़रूरी है, इसलिए कि इसमें थोड़े बहुत मूंगफली के दाने रह जाते हैं और वो मूंगफली कतली में अच्छे नहीं लगते हैं। तो इस तरह से मैंने इस दाने मूंगफली को हटा दिया है छानने के बाद। तो बस काजू कतली बनाने के लिए आपको क्या करना है, एक कढ़ाई ले लेना है और इसमें हमें आधे कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी डाल देना है, 1 कप चीनी में। अब हम चीनी को इस तरह से चलाते रहेंगे और चीनी को घोल लेंगे। घोलने के बाद देखें आप, चीनी हमारी घुल गई है। अब हम क्या करेंगे, 3 से 4 मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से पक के तैयार हो जाए। और बस इसे आप क्या करिएगा, जब चीनी अच्छे से आपकी घुल जाए तो बस इस तरह से छोड़ दीजिएगा 3 से 4 मिनट के लिए। 3 से 4 मिनट बाद आप इसे चेक करिएगा। जब ये हल्की सी गाढ़ी हो जाएगी, तेल के जैसे दिखेगी। अगर आप इसका हल्का सा इस तरह से तार बनाएंगे तो बिल्कुल हल्का सा तार सा बनेगा और बहुत ज़्यादा चिपचिपी सी लगेगी। तो इस तरह से आप चाशनी का पता कर सकते हैं। और फिर जो हमने काजू वगैरह मूंगफली वगैरह पीस के रखे थे, अब इसे डाल देते हैं और इसे हम 2 बार में करके आधा आधा डालेंगे और अच्छे से इसकी घुटाई कर देंगे, यानी अच्छे से इसे चलाते जाएंगे ताकि स्मूथ सी ये हमारी काजू कतली बनके तैयार हो। अभी आपको बैटर बहुत ही पतला और वो दिख रहा होगा, लेकिन जैसे जैसे धीमी आंच में पकेगा बहुत ही जल्दी ये गाढ़ा और अच्छा हो जाएगा। इसके बाद हम इसे बीच में चेक कर लेंगे कि ये बैटर तैयार हो गया है कि नहीं, आपकी काजू कतली पूरी परफेक्ट बन पाएगी कि नहीं। इस तरह से आप कोई कटोरी के पीछे थोड़ा सा इस साइज़ का गिरा दीजिए और उसे ठंडा करने के बाद उसे हाथों से चेक कर लीजिए। और जब इसे चेक करेंगे ना तो ये देखें अभी हाथों में चिपक रही है। चिपकना नहीं चाहिए, इसका एक गोला सा बनना चाहिए। आप देखिएगा अब ये हमने थोड़ा और चलाया और इसे पकाया तो ये थोड़ी और गाढ़ी हो गई है, इस तरह से थिक सी दिख रही है। तो दोबारा से आप इसे चेक कर लीजिएगा और देखें अब काफ़ी ये ठंडी हो गई है और इसका इस जो गोला था वो कुछ इस तरह से बन रहा है। तो जब इस तरह से आपका ये गोला बनने लगे ठंडे पर, देखें ये देखें बढ़िया तरीके से गोला बन रहा है। मैंने 2 बार भी चेक कर लिया है। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं, एकदम परफेक्ट आपकी काजू कतली सेट होगी अगर इस तरह से आप चेक कर लेंगे। और एक बटर पेपर ले लीजिएगा और बस इसे हल्का सा तेल या घी से ग्रीस कर लीजिएगा। और इसमें आप क्या करेंगे, इसे अभी नहीं डालेंगे, अभी हम कढ़ाई में इस तरह से इसको चलाते रहेंगे, जैसे बर्फ़ी वगैरह घुटाई करते हैं ना बनाने के पहले, इस तरह से अच्छी सी स्मूथ और सॉफ्ट बनेगी ऐसा करिए करने से। तो बस इस तरह से 2 मिनट के लिए आपको इसी तरह से कढ़ाई में बढ़िया तरीके से चला लेना है इसे।
और बस इस तरह से चलाने के बाद फिर हम इसे सेट करने के लिए तुरंत बटर पेपर के ऊपर डाल देंगे। बटर पेपर के ऊपर इसलिए डालना है क्योंकि हमने थाली में नहीं जमाई है, क्योंकि काजू कतली एकदम पतली होती है तो थाली में मोटी जमेगी। तो मैंने इस तरह से बटर पेपर पर डालकर इसे अच्छे से मल लिया है। इसकी एक बड़ी सी लोई बना के तैयार कर लिया है, क्योंकि हम इसे बेलन से बेलने वाले हैं। तो इस तरह से ऊपर से भी बटर पेपर रख दीजिए और बढ़िया तरीके से इसे बेल दीजिए। तो काजू कतली जितनी आपको पतली या मोटी रखना है उस हिसाब से आप इसे बेल कर तैयार कर सकते हैं। और देखें काफ़ी मोटी रखी है मैंने, बहुत ज़्यादा पतली नहीं रखी है। ये अच्छे से तैयार हो चुकी है, यानी बिल चुकी है। अब हम क्या करेंगे, इसी तरह से इसे छोड़ देंगे। जब ये ठंडी हो जाए तो इसमें हम चांदी का बर्क लगा देंगे। चांदी का बर्क से ये और भी ज़्यादा अच्छी दिखने लगेगी, जैसे मार्केट में मिलती है काजू कतली ठीक उसी तरह से। और फिर इसके पीसेस कट करेंगे और सेट होने पर जैसे जैसे ठंडी होगी और भी ज़्यादा सेट हो जाएगी। तो मैंने इसके पीसेस कट कर दिए हैं। ये भी एकदम सॉफ्ट मुलायम बढ़िया हमारी काजू कतली घर पर ही बनके तैयार हो गई है। और इस कतली को बनाने के लिए आपको ज़्यादा खर्च नहीं करना है, ज़्यादा मेहनत नहीं करना है। बहुत ही बजट में आप ढेर सारी घर पर ही काजू कतली बना ले जाएंगे। उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आप सबको बेहद पसंद आई होगी, क्योंकि काजू कतली सभी को पसंद आती है और बनती भी बहुत ही मज़ेदार है, एकदम सॉफ्ट मुलायम। तो रेसिपी अच्छी लगे तो रेसिपी को लाइक करिएगा, मुझे कमेंट में बताइएगा कि कैसी लगी हमारी काजू कतली की रेसिपी जो झटपट से बनके तैयार है, एकदम सॉफ्ट और मुलायम। मिलेंगे इसी तरह की और नई ढेर सारी वीडियो के साथ।